जय श्री कृष्णा, मेरी प्यारी सी फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे। आज TIPS WORLD पर मैं आपको बनाकर दिखाऊंगी एक लाजवाब और सरल तरीके से बनी bache hue chawal की एक विशेष रेसिपी। ये रेसिपी से बचे हुए चावल को एक नया रूप मिल जाएगा और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि ये बचे हुए चावल से बनकर तैयार हुई है। तो चलिए आपको दिखाती हूँ कि आप इसको आसानी से ही घर पर कैसे बना सकते हैं और इसके लिए आपको किन-किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी ये भी बताती हूँ। इसके लिए आप सबसे पहले एक बड़ी कटोरी उबला हुआ चावल ले लीजिए। मेरे पास सिर्फ एक कटोरी ही चावल बचा हुआ था। अब आप इसमें तीन हरी मिर्च काट कर मिला दीजिए। मिर्च की मात्रा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब आप इसको मिक्सी में डाल दीजिए और इसको पीस लीजिए। अब इस पिसे हुए चावल को आप एक प्लेट में निकाल लीजिए। अगर चावल पीसते समय आपको परेशानी हो रही है तो आप उसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी भी मिला सकते हैं। इस बात का ध्यान रखिएगा कि हमको चावल का एकदम स्मूथ सा पेस्ट चाहिए होगा। अब जब सब चावल पीस कर तैयार हो गया है तब आप इसको एक चम्मच इसमें साबुत जीरा, आधी चम्मच हींग और स्वाद अनुसार नमक इसमें मिला दीजिए। जीरा आप साबुत ही मिलाइएगा, इससे इस रेसिपी का रंग भी अच्छा रहेगा और साबुत जीरे के कारण इसका स्वाद भी गजब का हो जाएगा। अब इस चावल के पेस्ट में आप एक कटोरी चावल का आटा मिला दीजिए। जितना चावल रहेगा उतना ही हमको चावल का आटा इसमें मिलाना होगा। अब इसमें दो कलछी आप तेल मिला दीजिए और थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी मिला दीजिए और एक आप स्मूथ सा इसका डोप तैयार कर लीजिए। अब जब ये डोप तैयार हो गया है तब एक लोई लेकर इसको चकले पर आप बेल लीजिए। एक बात का ध्यान रखिएगा कि इसको एक साथ ही बेलना है और इसके किनारे जो हैं वो बिल्कुल भी फटने नहीं चाहिए, वरना ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। अब आप एक तवा ले लीजिए, उसको मीडियम फ्लेम पर आप गरम कर लीजिए और जब तवा गरम हो जाए तब इस पर आप chawal ka paratha डालकर इसको मीडियम फ्लेम पर ही हल्का हल्का घी लगाकर सेक लीजिए। अब जब ये सिक जाएगा तब आप इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिएगा। आप चाहें तो ऐसे ही इसकी पूरी भी बना सकते हैं। ये paratha बहुत समय तक कड़क नहीं होगा और ऐसे ही सॉफ्ट बना रहेगा। ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी देखने के लिए आप हमेशा TIPS WORLD channel से जुड़े रहिए। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा आप इस रेसिपी को शेयर कीजिएगा ताकि नई से नई रेसिपी आपको रोज़ देखने को मिल सके। लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए मिलती हूँ कल आप सबसे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा और मेरी तरफ से आप सब लोगों को जय श्री कृष्णा।